अपनी strategy बनानी है कि हम कोरोना से कैसे deal करेंगे मोटे मोटे तौर पे सब देशों के experience देखने के बाद एक चीज़ तो साफ है कि आपको कोरोना से तीन कदम आगे रहना है अगर आप सोते रहे और कोरोना फैल गया तो उसके बाद आप कोरोना को कंट्रूल नहीं कर पाएंगे अगर आप कोरोना से जो जो देश कोरोना से दो कदम आगे रहे तीन कदम आगे रहे उन्होंने कोरोना को सफलता पूरवक्त कंट्रूल कर लिया इसके लिए हम सब लोगों ने मिलके मैंने कई experts के साथ पिछले कुछ दिनों से मैं बात कर रहा हूँ कई doctors के साथ मैं बात कर रहा हूँ कई लोगों से बाचीत करने के बाद हमने five step पाँच बिंदूओं का हमने प्लान बनाया है कि हम आने वाले दिनों में दिल्ली में करोना को कैसे नियंतरित करेंगे इसमें ये एक तरह से 5T है 5T प्लान है पहला T है टेस्टिंग हमने ये देखा कि जिन जिन देशों ने टेस्टिंग नहीं की वो जब करोना फैल गया तो उसको करोना को नियंतरित नहीं कर पाए अगर आप टेस्टिंग ही नहीं करेंगे आपको पता ही नहीं चलेगा कि कहां कहां किस किस घर में करोना फैला हुआ है और अगर आप टेस्टिंग नहीं करेंगे और करोना फैलता गया नीचे एक आदमी दूसरे को दूसरा तीसरे को और इस तरह से यह चारु तरफ फैल जाएगा हम साउथ का एक्जामपल देखते हैं कि साउथ कोरिया ने किस तरह से बहुत बड़े स्टर के उपर टेस्टिंग करकर के टेस्टिंग करकर के उन्होंने एक एक आदमी को आईडेन्टिफाई किया कि इसको करोना है इसको इसका इलाज कराओ इसको करोना है इसको क्वारेंटाइन कर दो उन्होंने एक एक को इडेंटिफाई किया ताकि वो दूसरे लोगों को संक्रमित ना कर सकें अगर हम टेस्टिंग नहीं करेंगे हमें पता ही नहीं चलेगा कि कौन संक्रमित हो गया कौन इन्फेक्ट हो गया और कौन इन्फेक्ट नहीं हुआ इसको अब हम बहुत बड़े स्थर के उपर साउथ कोरिया के तरह करने जा रहे हैं अभी तक टेस्टिंग किट्स की बड़ी समस्या थी अब थोड़ी सी समस्या सुधरी है हमने और पचास हजार लोगों के टेस्ट के ल दिया है और शुकरवार से हमें वो एक लाख रैपिड टेस्ट कराने के लिए हमारे पास डिलिवरी चालू हो जाएगी रैपिड टेस्ट आने के बाद जो जो हमारे होट स्पोट्स हैं जहां हमें लगता है कि करोना के पेशेंट थोड़े से जादा निकले जैसे मर्कज मे का एरिया है उस तरह से दिल्ली में दिल्शाद गार्डन में थोड़े से जादा निकले थे उस तरह से जितने हमारे ऐसे एरियाज है उन एरियाज के अंदर हम जादा रैपिड टेस्ट को जादा इस्तिमाल करके वहां पे रैंडम टेस्ट कराएंगे ताकि हमें पता चल सक हमने पता कर लिया कि ये आद्मी करोना पॉजिटिव है अब ये व्यक्टी किस-किस से मिला चौदा दिन में किस-किस से मिला उनको सबको ऐडेंटिफाइ करते हैं हमारी टीम बहुत एफिशेंट टीम है हमारी अफसरों की डॉक्टर्स की वो identify करती है और उन सब लोगों को self quarantine में डाल दिया जाता है उनको कहा जाता है कि आप घर से बाहर नहीं निकलोगे ये tracing अभी तक दिल्ली के अंदर बहुत अच्छे स्तर के उपर चल रही है अब हमने पुलिस की मदद भी लेनी चालो की है एक आदमी positive निकला उसने हमें बता रहे इसके लिए हम पुलिस की मदद लेते हैं पुलिस को हमने अभी तक 27702 लोगों के फोन नमबर दी है ये पता करने के लिए कि वो जो self quarantine वाले हैं वो घर में रह रहे हैं कि नहीं रह रहे हैं उनके फोन से पता चल जाता है कि फोन का moment तो नहीं हो रहा हैं वो घर में रह वाले हैं कि मरकज के अंदर जितने लोग थे वो कहीं आसपास बाहर के एरिया में तो नहीं घुमे थे अगर वो बाहर के एरिया में घुमे थे और वो कहां कहां गए थे वो पता चलेगा तो उन एरियाज को सील कर दिया जाएगा तो ट्रेसिंग के basis पे हम self quarantine करेंगे sealing करेंगे और monitoring करेंगे कि लोग self quarantine follow कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हमारा तीसरा T है treatment जो बिमार हो जाता है फिर उसका इलाज कराना हम है अभी तक दिल्ली में लगबग 525 total कोरोना के positive case आए है हमने इस time already लगबग 3,000 beds की ख्षमता तयार कर लिया LNJP hospital हमने पूरी तरह से कोरोना hospital डिकलेर कर दिया अब वहाँ पे कोई इलाज नहीं हो रहा है डेड़ हजार bed वहाँ पे हैं वहाँ पे केवल और केवल कोरोना वालों का इलाज होगा GB पंथ hospital में 500 bed हैं उसको हमने कोरोना hospital डिकलेर कर दिया वहाँ पे अब किसी का इलाज नहीं हो रहा है राजीव गंदी सुपर specialty hospital में 4500 beds हैं उसको हमने पूरी तरह से कोरोना bed कोरोना hospital डिकलेर कर दिया वहाँ पे अब किसी का इलाज नहीं हो रहा है तो इस तरह से 2450 बेड्स सरकारी क्षित्र में हैं और 400 बेड्स हमने प्राइवेट हॉस्पिटल्स के अंदर कोविड डिकलेयर कर दिया गया है जहां पे 318 बेड्स हैं अपोलो के 50 बेड्स कोविड डिकलेयर कर दिये गए वहाँ पे और कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा गंगराम कॉलमेट के 42 बेड्स वो अलग बिल्डिंग है उनकी उसको हमने कोरोना के लिए डिक्लेयर कर दिया वहाँ और कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा ये सारे मिलाके 2950 बेड्स बनते हैं आज दिल्ली में 525 पेशेंट्स हैं 2950 बेड्स हमारे कोरोना के लिए अलग से इयर मार्क कर दिये गएं तो लगबग अगर 3000 तक पेशेंट्स होते हैं तो मैं पास हॉस्पिटल के अंदर बेड्स हैं 3000 क्रोस कर जाता है तो हम GTV हॉस्पिटल को पूरी तरह से कोरोना डिक्लेयर कर देंगे GTV में हमारे पास 1500 बेड्स हैं तो 4500 बेड्स हो जाएंगे इस तरह से हमने प्लैनिंग किया है कि 3000 पेशेंट होंगे तो क्या होगा 4000 पेशेंट होंगे तो क्या होगा 5000 पेशेंट होंगे तो क्या होगा 6000 पेशेंट होंगे तो किसको टेक ओवर करेंगे इस तरह से 30,000 active patients, अगर दिल्ली में 30,000 patients हो जाते हैं, active patients, treat कियो वे नहीं, कई लोग ऐसे हैं जो कि अस्पताल में आए, इलाज हो गया, ठीक हो गया और घर चले गया, वो नहीं, 30,000 active patients जब दिल्ली में अगर होंगे, उसकी हमने पूरी तयारी किया है, 30,000 active patients में हमारे पास 8 हजार hospital के beds होंगे, वो कौन-कौन से hospitals में होंगे, उसकी सारी चिन्नित कर लिया गया, कि इतने के बाद फिर इस hospital को take over कर लेंगे, इतने के बाद इस hospital को take over, 12,000 होटल के कमरे take over किये जाएंगे, किस-किस होटल को कब take over किया जाएगा, इसकी भी चिन्नित कर लिया गया, कि 8, हजार पेशेंट होने किया दिस होटल को टेक ओवर किया जाएगा और दस हजार पेशेंट को बैंक्वेट्स और धरमशालों में रुकवाया जाएगा तो तीस हजार जब हमारे पास पेशेंट होंगे तो जो सबसे सीरियस पेशेंट होंगे जिन पेशेंट को हाट की बिमारी या लिवर की बिमारी या कैंसर या सांस की बिमारी या डाइबिटीज होगी वो और जो पचास के उपर की उमर की होंगे इन लोगों को अस्पताल में रखा जाएगा और जिन लोगों को माइनर सिम्टम्स होंगे जो 50 के कम की उमर होगे, कोई और विमारी नहीं होगी, इस तरह के, उनको हम होटल में और धरमशाला में, ऐसोलेशन में रखेंगे. लेकिन वहाँ भी सारी medicals विदाय होगी. वहाँ भी doctors, nurses, सारी medicals विदाय होगी. लेकिन जो serious किसम के patients होंगे, उनके लिए 8,000 beds का इंतजाम किया जाएगा कितने patients होने पे हमें कितने ventilators की जुरूरत पड़ेगी, कितने oxygen की जुरूरत पड़ेगी, इसका भी पूरा खाका तयार है 30,000 patients होने पे हमें 400 ventilators की जुरूट पड़ेगी 1200 oxygen के beds की जुरूट पड़ेगी इनके सब की तयारी की जा रही है काफी तयारी हो चुकी है हमें कितने PP kits की जुरूट पड़ेगी कितने patients पे इसकी पूरी calculation की जा चुकी है इस वक्त बाकी चीजों के उतनी दिक्कत नहीं है PP kits की थोड़ी सी समस्या आ रही थी थोड़ी सी मदद कल केंदर सरकार से पहुची है हमें PP kits के हमने काफी सारे order कर दी है लेकिन अगले हफते तक वो order आने चालू होंगे इस दौरान थोड़ी emergency situation थी कल केंदर सरकार से परसो चिठी आई है कि 27,000 PP kits वो हमें दे रहे हैं वो आज या कल में आ जाएगी तो फिलहाल PP kits की समस्या भी हमारी दूर हो जाएगी तो ये treatment है तीसरा T treatment है चौथा T हमारा है teamwork teamwork पर जब तक हम काम नहीं करेंगे टीम की तरह और मुझे बड़ी खुशी है कि आज सारी सरकारें एक टीम की तरह काम कर रही है राजनीती से उपर उठके सारी सरकारें केंदर सरकार, राज्य सरकारें सारी agencies सब एक टीम की तरह काम कर रही है और मुझे बहुत खुशी है कि हम सब मिलके एक टीम की तरह काम कर रहे है इसमें सारी राज्य सरकारों को भी मिलके काम करना पड़ेगा अगर हम दिल्ली के लोग यहां बैठके सोचें कि अपने को दिल्ली दिल्ली का सोचना है महराष्टर में कोई बिमार पढ़ रहा है तो अपने को चिंता करने की जरूरत नहीं है ऐसा नहीं है महराष्टर में अगर कोई बिमार है और जिस दिन लॉकडाउन खुलो और वह दिल्ली आगया तो फिर अपने दिल्ली में फैल जाएगा दिल्ली में कोई बिमार है और कर लॉकडाउन खुलेगा वह पश्चिम बंग निए हो गया के रहला में ही हो गया किरला में ही बाश्च में मद्ड़ेश खाम किया हमें एक दूसरे से सीखर एक टीम की तरह काम करना है डॉक्टर्ज और नर्सेज हमारी इस टीम का हमारे इस परिवार का एहम हिस्सा है किसी भी हालत में हमें उन्हें बचाना है वो हमारे सबसे बड़े सिपाही है वो हमारी इस टीम का सबसे उनके परिवार का हमें ख्याल रखना है कहीं कहीं मैं देखता हूं कि डॉक्टर्स के साथ उनके परऊसियों को उनके कॉलोनी वालों को उन्होंने कहा कि आपको तो कॉरोना हो गया होगा आप कॉलोनी में मद गूसी ये सही नहीं है ये बिल्कुल गलत है इसको बरदाश्ट नहीं किया जाएगा सबसे important इस कड़ी का हिस्सा हमारे doctors है और हमारे देश के लोग हम सब लोगों को इस वक्त lockdown के वक्त एक अनुशासित तौर पे अपने घर में रहना है social distancing का follow करना है देश के लोग इस team का सबसे बड़ा हिस्सा है और मुझे बेहत खुशी है मैं यह देख रहा हूं कि इस वक्त जरूरत के वक्त जिन लोगों के पास पैसा है वो सामने आ रहे हैं जो बहुत बड़े बड़े लोग हैं पैसे वाले लोग हैं वो कोशिश करके इदर उदर से पी-पी किट औरगनाईज कर रहे हैं जो और कई सारी धार्मिक संस्थाइं हैं समाजिक संस्थाइं वो खाने का इंतिजाम कर रही हैं और मुझे बड़ी खुशी है कि हम सब ऑपोजिशन हो या पक्षो या वपक्षो सब एक साथ मिलके काम कर रहे हैं थोड़े दिन पहले मैंने सभी बीजेपी के लीडर्स के दिल्ली के लीडर्स हैं उनके साथ जो मेलें उनके साथ बात की थी कल मैं सभी दिल्ली के सांसुदों के साथ बात करने जा रहा हूं उनके विचार, उनकी जो भी बातें उनको हम सुनेंगे, उनके हिसाब साथ काम करेंगे और पांचवा टी है, ट्रैकिंग एंट मॉनिटरिंग मैंने इतनी सारी बाते तो बोल दी, लेकिन इन सब बातों को मॉनिटर करना उसको ट्रैक करना कि चीज़ें सही चल रही है, इसकी जिम्मेदारी मेरी है दिल्ली के अंदर 24 घंटे, मॉमेंट टू मॉमेंट ट्रैक करना कि जो पूरा हमने प्लान बनाया, वो प्लान उसके हिसाब से चल रहा है, इसकी जिम्मेदारी मेरी है वो 24 घंटे मैं ट्रैकिंग कर रहा हूं मैं मॉनिटर कर रहा हूं और मैं इसके उपर नज़र रखूंगा मुझे पूरी उमीद है कि अगर हम करोना से तीन कदम आगे रहेंगे तो हम करोना की इस लड़ाई को मिलके जीत पाएंगे तीन की तरह जीत पाएंगे बहुत बहुत शुक्रीए